हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, अगर आप इस वीडियो को पहली बार देख रहे हो तो जल्दी से इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो बेसिकली हम यहाँ पर वर्चुअल लैब की मदद से जो आपका WATER LEVEL INDICATOR का सर्किट है उसको सिमुलेट करके देखेंगे कि एक्चुअल में वो कैसे काम करता है। और हाँ दोस्तों, आप इस वीडियो को पूरा देखें सो that कि आपको हर एक बात अच्छे से समझ में आए। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो की शुरुआत करते हैं, क्योंकि यहाँ पर होगी सिर्फ और सिर्फ मुद्दे की बात। तो सबसे पहले आपको गूगल सर्च बार में टाइप करना है वर्चुअल लैब। उसके बाद आपके पास ये लिंक ओपन होके आ जाएगा triple W dot V lab dot C O dot in, ठीक है। इस पर आपको सिंपली क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और यहां पर आपकी जो फर्स्ट लैब है इलेक्ट्रॉनिक्स, इस पर आप क्लिक कर लें। तो यहां पर आपको काफी सारी लैब्स देखने को मिल जाएंगी, बट आपको क्लिक करना है जो थर्ड नंबर की लैब है डिजिटल एप्लीकेशंस लैब, इस पर आप क्लिक कर लें। इसके बाद आपको जाना है लिस्ट ऑफ एक्सपेरिमेंट्स। तो यहां पर आपको लिस्ट मिल जाएगी और नंबर सेवन पे आपको मिल जाएगा water level control using basic and and not gates, इस पर आप क्लिक कर लें। तो यहां पर आपको काफी सारे ऑप्शन मिल जाएंगे, देख सकते हैं आप, सिमुलेशन का ऑप्शन है। तो सबसे पहले हम जो इसका थ्योरी पार्ट है वो देख लेते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि इसको कहां कहां पर हम यूज कर सकते हैं। तो ये जो कॉम्बिनेशन है एंड और नॉट गेट का, ठीक है, इसको आप इंडस्ट्रियल और डोमेस्टिक एप्लीकेशन के लिए यूज कर सकते हैं, ठीक है। Basically it acts like a switch, on और ऑफ के लिए आप इसको यूज कर सकते हैं एज ए अलार्म। और इंडिकेटर आप यूज कर सकते हैं इसको, जैसे कि आप tank valves में यूज कर सकते हैं, heaters में यूज कर सकते हैं, motors में यूज कर सकते हैं, मशीन में यूज कर सकते हैं। और चाहे आपकी कोई बिल्डिंग हो, multi-storeyed building हो, बंगलो है, ठीक है, वहां पर आप इसको आसानी से यूज कर सकते हैं। लेकिन आज की वीडियो में हम बात करेंगे WATER LEVEL CONTROLLER की, ठीक है। तो बेसिकली जो इसका कंसेप्ट है वो क्या है मैं आपको बता देता हूं कि यहां पर आप देख सकते हैं आपके पास यहाँ पे एक बिल्डिंग है, ठीक है, और नीचे आपके पास टैंक है और ऊपर एक टैंक है। तो this is your upper tank और this is your lower tank and this is your building, okay. तो यहां पर जो कंसेप्ट यूज हुआ है मैं आपको बता देता हूं। आप देख सकते हैं कि ये जो मोटर है वो किस कंडीशन में ऑन होगी, ठीक है। आपको देखना है कि ये जो मोटर है वो किस कंडीशन में ऑन होगी, ठीक है। तो इसके लिए कंडीशन ये है कि जो लोअर टैंक है वो आपका फुल होना चाहिए, ठीक है। Lower tank should be full and the upper tank is empty, और ऊपर वाला टैंक जो है आपका खाली होना चाहिए।
And for all other conditions the motor should be off, यानी बाकी सब कंडीशन के लिए आपकी जो मोटर है वो आपकी ऑफ रहेगी। तो चलिए इस कंसेप्ट को और अच्छे तरीके से समझते हैं by using the truth table. तो आप देख सकते हैं यहाँ पर आपके पास है ट्रूथ टेबल। तो AL यहाँ पर आपका क्या है, लोअर टैंक हो गया, और BH क्या है आपका, upper tank. Okay, and this is your motor, Y is your finally output. तो बेसिकली जो आपको इनपुट मिलने वाला है 0 और 1 की फॉर्म में, वो आपको मिलेगा सेंसर्स की मदद से। ठीक है, आप देख सकते हैं यहाँ पर लिखा हुआ है डिजिटल आउटपुट लेवल सेंसर। ठीक है, तो सबसे पहली कंडीशन क्या है आपकी, 0 0। इसका क्या मतलब है कि आपका जो टैंक है वो आपका एम्प्टी है। जब आपके दोनों टैंक एम्प्टी है तो उस केस में मोटर आपकी ऑफ रहेगी। और दूसरी कंडीशन क्या है कि जब आपका लोअर टैंक, ओके, ये एम्प्टी है और BH यानी आपका अपर टैंक फुल है, तो उस केस में भी आपका मोटर चालू नहीं होगा। और थर्ड केस क्या कहता है, जब आपका लोअर टैंक फुल हो जाएगा और अपर टैंक आपका एम्प्टी हो जाएगा तो उस केस में आपकी मोटर चालू हो जाएगी। ठीक है, तो आउटपुट आपको मिल जाएगा। और जो आपका लास्ट वाला है, ठीक है, अगर दोनों ही आपके फुल हो जाते हैं तो उस केस में भी आपको आउटपुट नहीं मिलेगा, यानी मोटर आपकी चालू नहीं होगी। और यहाँ पर आपको मिल जाएगा इसका सर्किट। ठीक है, तो A और B आपके ये सेंसर्स हैं और ये आपका नॉट गेट है और ये आपका एंड गेट है। ठीक है, and this is your LED light emitting diode and this M denotes for the motor. तो आपका जो बुलियन एक्सप्रेशन है वो कुछ इस तरीके से होगा, M is equal to A dot B bar. तो चलिए इस कंसेप्ट को और अच्छे तरीके से समझ लेते हैं बाय यूजिंग दी सिमुलेशन। तो सिंपली आपको यहां पर क्लिक करना है सिमुलेशन पर। तो आप देख सकते हैं जैसे ही आपने यहां पर क्लिक किया उसके बाद आपका ये पेज ओपन हो जाएगा। ठीक है, तो यहां पर आपको ऑप्शन दिख जाएगा सिमुलेशन का। तो ये आपके टैंक है, tank B and tank A. तो यहाँ पर आपको दो टैंक मिल जाएंगे। ये आपका लेवल है, ठीक है, लेवल आप सेट कर सकते हैं अप एंड डाउन करके। और ये टैंक बी है, ये टैंक ए है और ये लेवल सेंसर है आपका। Okay, this is your level sensor for tank B and this is your level sensor for A. और यहां पर आपको मिल जाएगा आउटपुट। ठीक है, this is your AND gate and this is your not gate. तो चलिए वन बाय वन हम सारी कंडीशन यहां पर टेस्ट कर लेते हैं। तो पहली कंडीशन है आपकी 0 0। ठीक है, तो 0 0 का क्या मतलब है, जब आपके दोनों ही टैंक आपके खाली है, एम्प्टी है, तो ऑब्वियसली आप यहां पर देख सकते हैं दोनों ही टैंक अभी खाली हैं। ठीक है, लेवल सेंसर तक इनका जो वाटर लेवल है नहीं आया है, तो यहां पर आपको आउटपुट नहीं मिलेगा।
तो फर्स्ट कंडीशन आपकी सेटिस्फाई हो चुकी है। और दूसरी कंडीशन क्या है आपकी, जो लोअर टैंक है, ठीक है, वो आपका जीरो रहेगा यानी खाली रहेगा, और जो ऊपर वाला है वो आपका फुल हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए इसको हम फुल कर लेते हैं, तो तब भी आपको आउटपुट नहीं मिलेगा। आप देख सकते हैं मैंने जो ऊपर वाला टैंक है आपका उसको फुल कर दिया है, लेकिन यहाँ पर आपको कोई भी आउटपुट नहीं मिल रहा है। तो चलिए अब टेस्ट कर लेते हैं थर्ड कंडीशन। थर्ड कंडीशन क्या कहती है कि जब आपका टैंक ए यानी लोअर टैंक आपका फुल हो जाएगा, ठीक है, लेवल सेंसर तक पहुंच जाएगा, तो आपका आउटपुट यहां पर आपको मिल जाएगा, मोटर यानी ऑन हो जाएगी। तो चलिए देख लेते हैं कि मोटर ऑन होती है या फिर नहीं। तो आप देख सकते हैं यहां पर आपकी मोटर ऑन हो चुकी है, ठीक है। तो आपकी थर्ड कंडीशन सेटिस्फाई हो चुकी है। तो चलिए अब देख लेते हैं लास्ट कंडीशन। उसमें कंडीशन ये है कि आपके दोनों ही टैंक आपके फुल होने चाहिए, तब भी आपको आउटपुट नहीं मिलेगा, यानी मोटर आपकी चालू नहीं होगी। तो चलिए पहले इसको हम ऑन कर लेते हैं, और इसका जो टैंक है फुल कर दिया है हमने, और यहाँ पर भी इसको फुल कर दिया है, तो तब भी आपको आउटपुट यहाँ पर नहीं मिलेगा। तो चारों कंडीशन आपकी सेटिस्फाई हो चुकी है। तो आपने देखा कितना आसान है, सिंपली आपको यहाँ पर सिमुलेट करना है, लेवल को एडजस्ट करना है, ऊपर नीचे करना है, ठीक है। और यहाँ पर लेवल सेंसर को आपको ध्यान में रखना है कि कितना आपको लेवल सेट करना है। उसके बाद आपको फाइनली आउटपुट मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों, आज की वीडियो के लिए इतना ही, मिलते हैं एक नई वीडियो में। और हाँ दोस्तों, अगर आपने इस चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।